दोस्तों, भारत में कुछ चीजें ऐसी हैं जिनके लिए लोगों का क्रेज साल दर साल बढ़ा ही है, जिनमें से एक है फिल्में देखने का क्रेज। लेकिन आप सोच रहे होंगे तो आजकल boycott पर boycott चल रहा है और फिल्में भी अब कहां पहले जैसी आ रही है। तो दोस्तों आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक दौर Hindi cinema का सुनहरा दौर भी था, जब एक से बढ़कर एक फिल्म रिलीज होती थी और इसी दौर में Hindi cinema ने भारतीय सिनेमा को विश्व पटल पर रख दिया। वैसे क्या आप सोच सकते हैं कि कोई movie पांच लाख जैसे छोटे से बजट पर भी बन सकती है? क्या सिर्फ एक करोड़ के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर कोई movie हिट या सुपर हिट मानी जा सकती है? हो गए ना हैरान। लेकिन दोस्तों Hindi cinema का एक वो दौर भी था, अस्सी के दशक का दौर, जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। चलिए चलते हैं आज से चालीस साल पहले के उस दौर में। जैसे कि बात हो रही है Hindi cinema की, तो चलिए सबसे पहले Hindi cinema के इतिहास पर नजर डाल लेते हैं, क्योंकि भारत को आजादी भले ही उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली, लेकिन Hindi cinema की शुरुआत आजादी से बहुत पहले हो चुकी थी। लेकिन ये शुरुआत भी ऐवें ही नहीं हुई, क्योंकि खुद ही सोचिए कि जो देश गुलाम हो भला, उस देश के लोगों का लाइफ स्टैंडर्ड आखिर कितना हाई हो सकता है और कितने लोगों का हो सकता है कि लोग सिनेमा जैसी चीज में दिलचस्पी रखें और उस पर खर्चा करें। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, अंग्रेजों के साथ साथ उस दौर में बहुत सी पश्चिमी चीजें भी भारत में आई, फिर वो चाहे शराब हो, बियर की फैक्ट्रियां ही क्यों न हो। इन्हीं में से एक चीज थी पश्चिमी सिनेमा, जिसकी वजह से इंडियन सिनेमा भी अस्तित्व में आया और राजा हरीशचंद्र के साथ उन्नीस सौ तेरह में Hindi cinema की शुरुआत हुई। लेकिन इसे इतनी पॉपुलैरिटी नहीं मिल सकी। इसके बाद साल उन्नीस सौ इकतीस में जब आलम आरा आई, तब उसका पहला सॉन्ग रिलीज हुआ। इसके बाद भी नीचा नगर जैसी कुछ फिल्में आई, लेकिन लोगों ने उन पर ध्यान नहीं दिया। जबकि उन्नीस सौ छियालीस में आई नीचा नगर फिल्म की बात करें तो ये फिल्म गरीब और अमीर के बीच की खाई पर बेस्ड थी और इस फिल्म ने उन्नीस सौ छियालीस में बेस्ट फिल्म अवार्ड भी जीता। वेल उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के आजाद होने के बाद Hindi cinema का नया दौर शुरू हुआ और साठ के दशक में Hindi cinema में आम जनमानस के जीवन से जुड़ी समस्याओं को फिल्मी पर्दे पर उतारना शुरू किया, क्योंकि इन फिल्मों की कहानियां लोगों की असल जिंदगी के आसपास घूमती थी, इसलिए ये फिल्में लोगों को पसंद भी आई। और यहीं से दोस्तों Hindi cinema के गोल्डन एरा की शुरुआत हुई, जिसके बाद साठ, सत्तर और अस्सी का दशक Hindi cinema के लिए गोल्डन एरा साबित हुआ। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, किसी भी सफल फिल्म निर्माण में बहुत से लोगों का अहम रोल होता है, जिसमें निर्माता, निर्देशक, अदाकार, गायक, गीतकार और लेखक वगैरह शामिल होते हैं। और उस दौर को गोल्डन एरा बनाने में कुछ नामों का चुनाव किया जाए तो गुरुदत्त, दिलीप कुमार, संजीव कुमार, राज कपूर, मधुबाला, देवानंद, मीना कुमारी, वहीदा रहमान और शर्मिला टैगोर जैसे कुछ शानदार कलाकारों के नाम चुने जा सकते हैं, जो किसी भी किरदार को अपनी एक्टिंग के दम पर जिंदा कर दिया करते थे।
जैसे गुरुदत्त की फिल्म प्यासा में गुरुदत्त और वहीदा रहमान की एक्टिंग। उन्नीस सौ साठ के दशक में आई Hindi cinema की मशहूर फिल्म मुगल आजम में मधुबाला की एक्टिंग, शक्ति जैसी movie में दिलीप कुमार की एक्टिंग, उन्नीस सौ पचहत्तर में आई मौसम movie में संजीव कुमार और शर्मिला टैगोर की फिल्म, जिसमें संजीव कुमार न सिर्फ एक युवा व्यक्ति का रोल अदा करते हैं बल्कि फिल्म के आधे हिस्से में वो एक बूढ़े पिता का रोल भी अदा करते हैं और दोनों ही किरदार को इतनी बखूबी से निभाते हैं कि दर्शक एक बूथ की तरह अपनी जगह जम जाता है। इसके अलावा जैसा कि हमने बताया कि किसी movie की सफलता सिर्फ एक्टर्स और एक्ट्रेसेस पर ही नहीं होती, बल्कि Hindi cinema में तो गानों का भी अपना अलग ही मुकाम है, क्योंकि Hindi cinema ऐसे कई उदाहरण मौजूद हैं जब एक फिल्म एक गाने के दम पर भी सफल हुई है। वहीं उस दौर की बात की जाए तो वो दौर न सिर्फ बेहतरीन फिल्मों का दौर था बल्कि सदाबहार गानों का भी दौर था, क्योंकि उस दौर में बेहतरीन कलाकारों के अलावा बेहतरीन गीतकार और गायक भी हुए। क्योंकि उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ अस्सी के दशक में मूवीज को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एक्सपेरिमेंट्स भी किए जाने लगे और उसी दौर के निर्देशक मनमोहन देसाई ने इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स में अहम भूमिका निभाई। इसीलिए तो मनमोहन देसाई को उस दौर का न सिर्फ सबसे बड़ा निर्देशक कहा जाता है बल्कि मसाला फिल्मों का जनक भी कहा जाता है। देसाई चाहते थे कि दर्शक movie देखकर एंटरटेन करे, इसीलिए वो चाहते थे कि लोग मूवीज को देखकर सपनों में खोना भी सीखे। इन्हीं एक्सपेरिमेंट्स की तर्ज पर उस दौर में रमेश सिप्पी के डायरेक्शन में उन्नीस सौ पचहत्तर में आई फिल्म शोले उस दौर में ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। उस दौर की ये फिल्म बॉलीवुड के इतिहास में मील का पत्थर साबित हुई। इस movie की बदौलत अमिताभ बच्चन रातों रात सुपरस्टार बन के उभरे। इसी कड़ी में उन्नीस सौ इक्यासी में आई फिल्म उमराव जान के म्यूजिक को लोगों ने काफी पसंद किया, जिसे रेखा की बेहतरीन अदाकारी के लिए जाना जाता है। वहीं इस movie के गानों को आज भी क्लासिकल म्यूजिक या ओल्ड म्यूजिक सुनने वाले लोगों द्वारा काफी पसंद किया गया। उस दौर में आई फिल्म कुर्बानी सिर्फ एक करोड़ में बनी, वहीं इस फिल्म ने छह करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया। वर्ल्ड वाइड इसका बारह करोड़ था। इसी तरह इक्यासी में कमल हासन की रोमांस बेस्ड फिल्म एक दूजे के लिए रिलीज हुई, जिसका टोटल बजट पचास लाख था, लेकिन भारत में इसकी कमाई पांच करोड़, वहीं ओवरऑल कलेक्शन दस करोड़ था। इस movie का गाना सोलह बरस की बाली उम्र को सलाम उस दौर में सुपर डुपर हिट गानों की लिस्ट में शामिल हुआ। इसी कड़ी में आई उन्नीस सौ तिरासी में कूली। इसमें अमिताभ बच्चन, ऋषि कपूर, कादर खान और वहीदा रहमान मुख्य भूमिका में थे। तीन करोड़ के बजट पर बनी इस movie का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन ग्यारह करोड़ था। इसी तरह उस दौर की स्टार एक्ट्रेस श्रीदेवी की फिल्म तोहफा का बजट दो करोड़ था, लेकिन इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दस करोड़ की कमाई की। फिल्म अंगूर, दोस्तों शेक्सपियर के ड्रामे पर बेस्ड संजीव कुमार अभिनीत ये फिल्म भारतीय सिनेमा की शुद्ध और साफ सुथरी कॉमेडी movie का बेहतरीन उदाहरण है, जिसमें संजीव कुमार, देवेन वर्मा, मौसमी चटर्जी, दीप्ति नवल और अरुणा ईरानी मुख्य भूमिका में थी।
एक डबल रोल संजीव कुमार का और दूसरा डबल रोल देवेन वर्मा का। इस फिल्म का बजट आप जानकर चौंक जाएंगे, सिर्फ पच्चीस लाख रुपए था। अगर आज के दौर की बात करें तो आज के दौर में किसी फिल्म के गाने लिखवाने के लिए भी गुलजार और जावेद अख्तर जैसे बड़े सॉन्ग राइटर पर इतना खर्चा हो जाता है, जबकि उस दौर में एक पूरी movie बनकर तैयार हो जाती थी। खैर, हमें महंगाई दर को भी नहीं भूलना चाहिए। आज के दौर के हिसाब से भले ही पच्चीस लाख रुपयों की कीमत किसी फिल्म का बहुत छोटा हिस्सा हो, लेकिन उस दौर की महंगाई के हिसाब से कुछ लाख की रकम भी अच्छी खासी भारी भरकम हुआ करती थी। उस दौर में जब मोबाइल या इंटरनेट जैसी सुविधाएं नहीं हुआ करती थी, उसी दौर में बॉलीवुड को बॉलीवुड का पहला सुपरस्टार मिला राजेश खन्ना। इसके अलावा राजकुमार, अमिताभ बच्चन, अमरीश पुरी, प्रेम चोपड़ा, ऋषि कपूर, मिथुन चक्रवर्ती, अनिल कपूर, शशि कपूर जैसे सुपरस्टार भी मिले, जिनके लिए लोगों का एक अलग ही क्रेज था। वहीं थिएटर के ऑप्शंस के रूप में ओ टी टी प्लेटफॉर्म होते थे। तो आज के दौर में भी आप देख सकते हैं, आज के लेटेस्ट प्लेटफॉर्म पर भी उस दौर की मूवीज को हर जगह जगह जरूर दी जाती है। वहीं अगर आज के समय में कमजोर होते बॉलीवुड की बात करें तो बॉलीवुड के सामने ऐसी सिचुएशन सिर्फ आज ही नहीं बल्कि अस्सी के दशक में भी पैदा हुई थी, क्योंकि जिस तरह साउथ इंडस्ट्री का पलड़ा आज बॉलीवुड पर भारी पड़ता नजर आ रहा है, उस दौर में भी बॉलीवुड के सामने साउथ इंडस्ट्री एक चैलेंज के तौर पर थी, क्योंकि कमल हासन, श्रीदेवी और ए आर रहमान जैसे कलाकार साउथ इंडस्ट्री की ही then है। जैसा कि अभी हमने मोबाइल्स और ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स की बात की, उस दौर में भी इस तरह के टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही थी और जब वी सी आर आए तो कहा जाने लगा कि अब थिएटर का दौर खत्म है, इसका मतलब बॉलीवुड भी ज्यादा समय तक नहीं चलेगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ दोस्तों, वी सी आर का जमाना गया और बॉलीवुड वहीं खड़ा रहा। फिर सी डी प्लेयर्स का जमाना आया, जो हालांकि अभी भी चल रहा है, लेकिन बॉलीवुड कायम है। इसी तरह इंटरनेट का जमाना, फिर ओ टी टी प्लेटफॉर्म आए, लेकिन अब भी बॉलीवुड पहले की तरह ही चल रहा है। इसी के साथ लोगों का टेस्ट भी बदला और मूवीज को देखने और एंजॉय करने का नजरिया भी। वैसे दोस्तों, हमारे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।